रुपया इन दिनों फिर से एक बार तूफान में फंसता दिख रहा है। रुपया धीरे धीरे खसक कर तिरासी के स्तर पर पहुँच सकता है। आने वाले दिनों में उम्मीद है, आशंका ऐसी भी है कि इसको पार कर सकता है। रिजर्व बैंक की तरफ से ये कहा गया है कि अब रुपए को संभालने के लिए भाई मध्यस्थता नहीं होगी, ऐसा नहीं कर पाएंगे। सर, जब रिजर्व बैंक जिसकी तरफ उम्मीदें होती हैं कि जब रुपया टूटेगा तो रिजर्व बैंक संभाल लेगा, अगर ये नहीं होगा फिर तैयारी क्या होगी?
रुपया कई तरीके के तूफान में लगभग चार पाँच महीने हमने रुपए में काफ़ी स्थिरता देखी। रिजर्व बैंक ने काफ़ी उत्साह के साथ बाजार में विदेशी मुद्रा भंडार भंडार की आहुति भी दी, जिससे कि रुपए को तिरासी से नीचे जाने से रोका जा सके। अब आप गिनती करिए कि रुपए के लिए जो बन रहे तूफान हैं वो कितने बड़े हैं, और इसलिए रिजर्व बैंक भी अब इस तूफान में अपने विदेशी मुद्रा भंडार को नहीं आगे ले जाना चाहता, अपने हाथ नहीं जलाना चाहता। इसलिए बाजार को ये संकेत मिल रहे हैं कि रुपया तिरासी के पार जा सकता है और कुछ दिनों में आपको शायद ऐसा होता दिखाई भी देगा। सबसे पहला तूफान ये कि दुनिया में ब्याज दरें बढ़ने की प्रक्रिया बनी रहेगी। इस बात की संभावना, आशंका जाहिर की जा रही थी कि अमेरिका के बैंक संकट में है, यूरोप के बैंक संकट में है, तो दुनिया के केंद्रीय बैंक ब्याज दरों में बढ़ोतरी नहीं करेंगे, लेकिन वैसा नहीं हुआ। यूरोपियन सेंट्रल बैंक ने कल 50 बेसिस पॉइंट की बढ़ोतरी की, उसके बाद यूरोप के अन्य बैंकों ने भी जो ने भी ब्याज दरों में बढ़ोतरी शुरू कर दी है। अमेरिका में फेडरल रिजर्व भी शायद मौजूदा परिस्थितियों में महंगाई को रोकने के लिए ब्याज दरों में एक बड़ी बढ़ोतरी करेगा। डॉलर इंडेक्स में मजबूती की संभावना है, जिसका असर रुपए की गिरावट के तौर पर हमारे सामने आएगा। दूसरी चीज़ ये कि रुपए को दूसरा तूफान या रुपए के लिए जो दूसरी बड़ी चुनौती है, भारत से विदेशी निवेशकों की आवाजाही है। भारत के विदेशी निवेशक भारत से बाहर निकल निकल रहे हैं, स्टॉक मार्केट में निवेश की बिकवाली कर रहे हैं। और तीसरी और सबसे बड़ी चुनौती यह है कि भारत के निर्यात में बढ़ोतरी नहीं हो रही, निर्यात में गिरावट दिखाई दे रही। तो अब दो रणनीतियों की तरह तरह से काम करने की कोशिश दिख रही है सरकार के भीतर। एक, रिजर्व बैंक बहुत ही संकट की स्थिति में शायद रुपए में इंटरवीन करेगा। तिरासी के बाद तक तक के स्तर को स्वीकार कर लिया गया है कि उससे नीचे रुपया जा सकता है। दूसरी तरफ केंद्र सरकार अब इस बात की तैयारी कर रही है कि वो भारत में आयात को, खासतौर पर गैर जरूरी आयात पर सख्ती करे और ऐसे आयात को सीमित करे जिसका असर, जिसकी वजह से भारत में विदेशी मुद्रा भंडार बाहर जाता है और उसे रोका जा सके। वो गैर जरूरी आयात कौन से होंगे, उनकी क्या सूची होगी, इस पर तैयारियां शुरू हो गई हैं। यानी रुपए को रोक को बचाने के लिए जो करंट अकाउंट डेफिसिट है उसे कम करने की ही कवायद शुरू हो रही है और अब शायद रिजर्व बैंक अपने विदेशी मुद्रा भंडार को बहुत संभाल कर खर्च करने की कोशिश करेगा अगले साल की परिस्थिति में।